और यूरूप से इरान इस्राइल जंग में बिटेन भी अपकूद पड़ा है बिटेन के प्रधनमंत्री रिशी सुनक ने कहा है कि इरान के ड्रोनों को बिटेन की रॉयल एरफोर्स ने तबाह कर दिया उदर इस्राइल के पलटवार की रिशत में इरान के अंदर लोगों में बेचैनी देखने को मिल रही है कई इंटरनेशनल रिपोर्स में दावा किया गया है कि लोग अपने गाडियों में पैट्रोल भरवाने के लिए भाग दौड कर रहे हैं लोग युद्ध की वज़े से खौफ में हैं टेर सौ से ज्यादा ढूंग टीज क्रूज मिसाइल सौ से ज्यादा बैलेस्टिक मिसाइल तीन देशों की जमीन एराण, एराण और यमन गरिब तीन सो ढूंग, क्रूज और पलिस्टिक मिसाइलों के साथ एराण, सीरिया, यमन और एराण की धर्ती से इस्यादा पर तीन दर्फा हमला हो गया इरान के सरवोच नेता आयतुलाख खामनेई के एक इशारे पर इस्रेयल को दहलाने के लिए दुनिया के तीन देशों से सैक्रो मिसाइल ब्रोन इस्रेयल पर तूट पड़े इस्रेयल का आयरन डोम एक्टिव हो गया इस्रेयल का एरोग डोम भी जंग के आस्मान में कहरखाने लगा इस्रेयल, जॉर्डन और सीरिया के आस्मान में मिसाइल से मिसाइल टकराने लगे ग्रोन से आयरन डोम के हथियार टकराने लगे इस तरह इरान और इसरेल का युद्ध शुरू हो है। इरान ने वो जिज़त तोड़ दी जो उसको बार बार इसरेल पर सीधा हमला करने से रोक रही थी। इरान के सरवुच नेता खामनेई ने जो वादा किया था वो बदले का वादा पूरा कर लिया। जिसका नाम था Operation Truthful Promise। लेकिन अब इस जंग में आगे क्या होने वाला है। क्या ये जंग बढ़ने वाली है। इसरेल अब क्या एक्शन लेने वाला है। आखिर क्यों इरान ज की राश्रपती और अमेरिका के उपर राश्रपती ने इसरेल की सुरक्षा और इरान पर कार्यवाई को लेकर आखिर क्या बयान दी है। आखिर इसरेल की वार कैबिनेट इरान के खिलाफ पलटवार को लेकर क्या फैसला ले चुकी है। इन सारे सवालों का जवाब आपको हम देने बाले हैं लेकिन सबसे पहले हम शुरुवात करेंगे इस्रैल की जमीन पर हुए हमले से जैसे इस्रैल पर इरान ने ताबर तोड तीन सो ड्रोन और मिसाइल दागे और इस्रैल का आरन डोम और एरो डोम एक्टिव हो गया वैसे ही पूरे इस्रैल में छेताउनी के सा इस्रैल के तमाम लोग और नावरे सुरक्षा के लिए बने हुए बंकरों और बंशेल्टर्स की तरफ दोड़ पड़े इस्रैल की पूरी आर्मी इरान के हुए हमले से बचाव करने में जी जान से जुट गई फिलहाल युद्ध के स्थिति ये है कि इस्रैल मनोवैग्यानिक जंग लड़ने में आगे निकलने की कोशिश कर रहा है इस्रैल की तरफ से ये बायान दिया गया है कि इरान की तरफ से फायर किये गए सभी ड्रोन और मिसाइल लगभग 99 प्रतिशत तक इस्रैल के एर डिफेंस हवाई सुरक्षा के द्वारा रोक दिये गए है लेकिन अराद के पास बेडोईन शहर में इरान की एक मिसाइल का हमला कामियाब हुआ है जहाँ पर 7 साल की एक लड़की खायल होई है इस्रैल के एक मिलिटरी बेस के हवाई पट्टी को नुकसान पहुचाने का दावा शुरुवात में किया गया था क्योंकि यहाँ पर एक ट्रूज मिसाइल के सफल हमले की बात कही गई लेकिन इस्रैल ने फौरण इसी एर बेस का एक वीडियो जारी किया है जिसमें इसी हवाई अड़े पर F-35 लड़ा को विमान उतर रहा है इस्रैल ने साफ साफ कहा है कि एरान के हमलों का उसकी हवाई पट्टी पर कोई असर नहीं हुआ दूसरी तरफ इस्लामिक रिवॉलूश्री गार्ड कॉप्स के कमांडर इन चीफ हौसेन सलामी ने भी चेताओनी दी है कि तहरान अपने हितों, अधिकारियों और नागरिकों पर हुए किसी भी इस्रैली हमले के खिलाफ जवावी का रवाई करेगा उन्होंने कहा कि हमारा हमला जबरदस्त रहा, इस्रैल को उमीद से ज्यादा चोट लगी है हमने हमला करके अपने सारे निशाने सही लगाए है कि अगर इस्रैल ने इरान के खिलाफ जवावी कारेवाई की तो हमारी प्रतिक्रिया इस सैन्ने कारेवाई से कहीं अधिक बड़ी होगी ये तस्वीर देखिए, जिस सुक्त इरान और उसके सायोग्यों की दरब से मिसाइल और गोन इस्रैल पर हमला कर रहे थे उस वक्त और उसके बाद कई घंटे तक सीरिया, इरान, इस्रेल, जॉर्डन के आस्मान पर कहीं एक भी यात्री विमान लोकेट नहीं हुआ यानि पूरा एर स्पेस बंद कर दिया गया था टाइमस ऑफ इस्रेल के मताबिक एरान और उसके सायोकियों की तरफ से 170 ड्रोन फायर किये गए ये सारे ड्रोन इस्रेल ने मार दिये, यानि एक भी ड्रोन इस्रेल की धर्की को हिट नहीं कर पाया इरान ने 30 क्रूज मिसाइलों से फायर किया, इनमें से 25 क्रूज मिसाइल इसरैल के हवाई सुरक्षा खवच ने धवस्त कर डाले, इरान ने 120 बलेस्टिक मिसाइल फायर की, इनमें से जाधा तर लंबी दूरी तक जाकर Air Defense करने वाले इसरैल की मिसाइल, Air Dome सिस्टम ने नश् इस्रेल के अंदर पिछले कई दिनों से मौजूद है और रक्षा मंत्री योग गैलंट के साथ उनकी चर्चा जारी है। इस्रेल जीत गया है क्योंकि इरान कोई भी बड़ा नुपसान करने में सफल नहीं हुआ है। इस्रेल पर हमला करने के फौरण बाद इरान के शहरों में जबरदस्त जश्ट मनाया किया। दूसरी तरफ इरान ने संयुक्त राश्र को एक पत्र भी लिखा और इस पत्र में ये कहा गया कि यूएन के चार्टर 51 के तहर। उसे इस्रेल के द्वारा किये गए हमले का बदला लेने का अधिकार है और उसने यूएन के चार्टर का ही पालन किया है। इरान ने कहा कि वो इस युद्ध को आगे नहीं बढ़ाना चाहता है। अमेरिका के राशोबदी जो बाइडन की शुरुवाती प्रक्रिया बहुत संतुले थे। अमेरिका ने कहा है कि इस्रेल इस मामले को अब ज्यादा तूल ना दे और शांती की प्रक्रिया को आगे बढ़ाए। दूसरी तरफ इरान ने हमला करने के बाद अमेरिका और इस्रेल को धमकी दिये। इरान सरकार का साफ साफ कहना है कि अगर इसरेल ने इस हमले के बाद पलटवार किया तो इरान वेस्ट एशिया में मौजूद अमेरिका के छेकानों पर बड़ा भीशन हमला कर सकता है इरान ने अमेरिका मुधम की देते हुए कहा कि अगर अमेरिका ने इस रेल का समर्थन किया तो इसका जबाब दिया जाएगा यानि हर हाल में अब इस रेल के बाद पलटवार अमेरिका पर होगा इस वक्त सीरिया के अंदर अमेरिका के 800 सैनिक है साफ नजर आता है कि अमेरिका ने इरान को पूरी तरह से घिर रखा है इसरेल की सेना इसरेल डेफन स्पोर्स के मुक्ष प्रबक्ता देनियल हगारी का ये बयान है कि फ्रांस ने भी इरान के हमले से बचाओ करने में पूरी मदद की है अमेरिका की शुरुवाती प्रदिक्रिया तो यही है कि युद्ध आगे ना बढ़े लेकिन इसरेल इरान के हमले के खिलाब पलटवार करेगा या नहीं ये इसरेल की युद्ध कैबिनेट में तै होगा फिलहाल इसरेल के पलटवार के खौफ में इरान के लोग बेचयान और परिशान नजर आ रहे हैं इसरेल ने फौरन संयुक्त राश्य सुरक्षा परिशत की बैठक बोलाने की मांग कर ढली और अब वो इरान को दुनिया के अंदर साइड लाइन करने की जवरदस्थ पूपनेतिक अभियान में लग गया है और देखे इस वक्त इसराइल की पूरी एरफोर्स का फोकस गाजा से हट कर इरान की तरफ हो चुका है और इसलिए उसने अपना सबसे खतरनाख फाइटर जेट 24 घंटे लॉग रेंज वाली ऑपरेशन के लिए तयार कर दिया है पश्यमेश्या के आसपास समंदर इस वक्त उबल रहा है इसराइल जबाब देगा इसका सब को यकीन है फारस के खाड़ी में कुछ बहुत बुरा होने वाला है उबलते समंदर में डाले गए युद्ध वाले तेजाब का असर दिखने लगा है चार देशों के नाम लिये जा रहे हैं ये हैं इरान, इस्रेल, अमेरिका और रूस इरान के समंदर में बहुत बड़ी साज़श अप्रेल के महीने में ही एक बड़ा युद्ध करवा सकती है क्या अप्रेल के महीने में इरान और इस्रेल के बीच बड़ा युद्ध होने वाला है और इसमें अमेरिका भी शामिल होने जा रहा है ये है इस्रेल का F-35 फाइटर चेट युद्ध के लिए बेचान बैठा यही है असली विमा जिसे इस्रेल ने बड़े मिशन के लिए रेडी कर दिया है ये दुनिया का सबसे सीक्रेट और सबसे घादक फाइटर है जिसका मुकाबला शायद ही दुनिया का कोई और फाइटर आज की तारीक में कर पाएगा इस्रेल ने अपनी F-35 स्टेल्थ जेट वाली फोर्स को इरान पर हमले के लिए पूरी तरह तयार किया हुआ है F-35 अमेरिका का स्टेल्थ फाइटर जेट है जो रेडार की पकड़ में नहीं आथा यही इसकी सबसे वड़े खास्यत है F-35 के अधिक्तम रवतार करीब 2000 किलोमेटर पती घंटे है न दुश्मन का विमान इसे देख पाता है ना ही उसके रेडार इसे ट्रैक कर पाते है यही वज़े है कि F-35 इरान पर अगर हमला करता है तो इरान के लिए इसे ट्रैक करना मुश्किल हो जाएगा दुश्मन के ठिकानों के करीब पहुँचकर यह बिना ट्रैक हुए हमला कर सकता है इसरेल के पास 49 F-35 फाइटर जेट है अमेरिका के पास भी ऐसे करीब 500 विमान है अमेरिका अपने बहुत से F-35 विमानों को खाड़ी के इलाके में भी तैनात रगता है इस विमान को रोपने की ताकत इरान के पास नहीं है लेकिन इरान की छोटी लेकिन बहुत ही घार तक ड्रोन वाली मिलिटरी पावर ने कि इसरेल हो चाहे अमेरिका उसकी ड्रोन शक्ती से पश्चिन एशिया में उसका कोई दुश्मन नहीं बच सकता सवाल है कि युद्ध का दायरा बढ़ने पर क्या अमेरिका के मिलिटरी अड़े इरान का अगला टार्गिट होगा पाकिस्तान में एक बार फिर से अग्याद बंदुग धारियों को कोहराम चारों तरफ देखने को मिला पाकिस्तान के अंदर उस अमीर सर्फरास का कतल हो गया जिसने भारतिय कैदी सरबजीत सिंग की हत्या की थी इस चेहरे को आप पहचानते हैं ये वही सरबजीत सिंग है जिनकी जान की सलामती के लिए करोडों हिंदुस्तानी कई सालों तक दुआ करती रहे आखिर 2 मई 2013 को पाकिस्तान के अंदर सरबजीत सिंग को मार दिया गया था लेकिन जिस अमीर सर्फरास ने सरबजीत सिंग के हत्या की थी उसी अमीर सर्फरास को अब अग्यात बंदूक धारियों ने मौत के घाट उतार दिया है ये शब्द इस वक्त पूरी दुनिया में बहुत चर्चा में है ब्रेटन के अकबार दे गार्डियन ने पाकिस्तान के अंदर अग्यात बंदूक धारियों की दैशत पर एक स्पेशल रिपोर्ट प्रकाशित की थी जिसमें दावा किया गया था किये अग्यात बंदूक धारी भारत के खोफे अजेंसी रौ के एजेंट है जो पाकिस्तान के अंदर मौझूद भारत के दुश्मनों से खौफनाक बदला ले रहे हैं और अब अचानक पाकिस्तान के अंदर सरपजीद के हत्यारे अमीर सरपराज के मुर्डर के खबर ने पूरे देश को चौका दिया है सरपजीद सिंग भारत पाकिस्तान सीमा परवसे तरंतारन जिले के भीखी विंद गाउं के रहने वाले किसान थे 30 अगस्त 1990 को वो अंजाने में पाकिस्तानी सीमा में पहुँच गये थे जहां उनको पाकिस्तान की सेना ने गिरफतार कर लिया था तब उनकी उम्र 26 साल थी बिटन के अकबार दे गार्डियन के दावे के बाद पाकिस्तान ने भारत पर आरोप लगाये थे अब अग्याट बंदूक धारियों की गोली से मारे गए अमीर सरफराज पर भी पाकिस्तान के अंदर भी मातम शुरू हो सकता है और यहां रुकेंगे एक ठोटे से ब्रेक के लिए जल्द हासर हो